अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं Faid Malik और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Islami Akhlaq। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं।
मैं अपने प्यारे भाइयों, बहनों और दोस्तों को आज की इस वीडियो में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, इंसानी फितरत है कि हर चीज़ अगर ज़्यादा हो तो उसकी अहमियत कम हो जाती है और इंसान का जी उससे भर जाता है। लेकिन पैसा ऐसी चीज़ है जिससे इंसान का जी नहीं भर पाता और एक वक्त ऐसा आता है कि इंसान दौलत का पुजारी बनकर रह जाता है। दोस्तों, आप में से बहुत से लोग अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखते होंगे कि आज का इंसान पैसों के पीछे मरता चला जा रहा है। इस बात की परवाह ही नहीं करता कि वो पैसा कहाँ से आ रहा है, किस तरीके से आ रहा है। बस वो चाहता है कि पैसा आ जाए और मेरी सारी ख्वाहिश पूरी हो जाए। आजकल पैसा ज़रूरत नहीं बल्कि ख्वाहिश का मजमुआ बन चुका है। हमारा प्यारा इस्लाम इस बात पर जोर देता है कि इंसान हमेशा ये बात याद रखे कि जिस तरीके से उसके पास पैसा आ रहा है, दौलत आ रही है, वो तरीका जायज़ है या नहीं। कहीं वो हराम तरीकों से पैसे तो नहीं कमा रहा, हराम तरीकों से दौलत तो नहीं समेट रहा। अगर ऐसा कर रहा है तो वो दुनिया में भी खसारे में रहेगा और आखिरत में भी उसके लिए बड़ा खसारा है। दोस्तों, वक्ती तौर पर यह तो हो सकता है कि जो दौलत हम कमा रहे हैं उससे दुनिया की लज्जतें हासिल कर लें, दुनिया की चीज़ों में मगन हो जाएं, लेकिन आखिरत की ज़िंदगी वो ज़िंदगी है कि जहां पर दुनिया में कमाए हुए हर हराम चीज़ का एक रुपया भी अगर हम हराम तरीके से कमाया होगा तो उसका हिसाब देना पड़ेगा। मैं अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक हम सबको हराम की रोज़ी से बचने की तौफीक अता फरमाए और हमें रिज़्क़ हलाल नसीब फरमाए। आज मैं अपने भाइयों और बहनों को जो तस्बीह बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही प्यारी तस्बीह है, बहुत ही ज़्यादा कामयाब तस्बीह है। अल्लाह के फ़ज़ल के साथ जो भी मेरा भाई, मेरी बहन, मेरा दोस्त Raat Ko Ye Tasbeeh Parh Kar So जाया करेगा, पूरे यकीन के साथ और भरोसे के साथ पढ़ेगा कि वही अल्लाह मेरी मुश्किल को दूर करने वाला है, अल्लाह ही मेरे लिए रिज़्क़ दौलत के वसाइल पैदा करने वाला है। तो यकीन करें कि पैसों के हवाले से, माल दौलत के हवाले से आपकी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। और जब आप Raat Ko Ye Tasbeeh पढ़कर सोएंगे तो सुबह दौलत खुद चलकर आपके पास आ जाएगी। सुबह उठते ही आप दौलत को अपने हाथों में देखेंगे। तो दोस्तों, जो तस्बीह का अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो अमल आप लोग ज़रूर नोट फरमा लें।
क्योंकि मैं जितने भी वज़ाइफ होते हैं, जो अमल होते हैं, वो आपको बताता हूँ। उनमें आप लोगों को अल्लाह का ज़िक्र ही बताता हूँ। कोई ऐसी बातें तो बताता नहीं कि जिससे हमारा वक्त ज़ाया हो या हमें कोई फ़ायदा हासिल ना हो। अल्लाह का नाम बताया जाता है, अल्लाह का कलाम बताया जाता है, ताकि मेरे जितने भी बहन भाई हैं उन सब की परेशानी ख़त्म हो जाए। तो आप लोग ये तस्बीह नोट फरमा लें कि किस तरीके से इसको पढ़ना है। आपने रात को सोने से पहले 313 मरतबा आप लोगों ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु बिहक्किल वहाबुल हफीज़, रात को 313 मरतबा आपने तस्बीह का अमल पढ़कर सोना है। शुरू और आखिर में दरूद पाक लाजमी पढ़ लें। सुबह जब उठेंगे तो दौलत की परेशानी ही ख़त्म हो जाएगी, पैसों का ऐसा इंतज़ाम हो जाएगा, ऐसी जगह से इंतज़ाम हो जाएगा कि आपके घर में ही आपको पैसे मिल जाएंगे। जो लोग पूरे यकीन के साथ ये अमल कर लेंगे तो अल्लाह उनकी मुश्किल को आसान फरमा देगा और उनके लिए गैब से दौलत का इंतज़ाम फरमा देगा। मेरी आप तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि इस वीडियो को, इस तस्बीह को रात को ज़रूर पढ़कर सोएं। आपको यकीन ही नहीं आएगा कि अल्लाह पाक ने आपकी गैबी तरीके से मदद फरमा दी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने तमाम दूसरे बहन भाइयों को भी बताएं। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।